ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रु सादर जैसी कृष्ण हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारिधर मिंद शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशिफल यह राशिफले 13 सितंबर 2022 मंगलवार का दिन है आश्विन महा के कृष्ण पक्ष की तरतिया तथा चतूर्थी तिथी रहेगी इस दिन तरतिया तिथी का स्राद्ध संपन्न होगा और चतूर्थी का वरत इसी दिन संपन्न होगा जो माताएं बहने भक्त जन चतूर्थी का वरत करते हैं उनको इसी दिन चतूर्थी का वरत करना चाहिए चंद्रोदय रात को 8 बच के 22 मिनिट पर होगा एवं इस दिन रेवती नामक नक्षत्र होगा सुबह नो बच के बारा मिनिट तक उसके बाद अस्विनी नक्षत्र आरंब हो जाएगा तथा चंद्रमा जो कि सुबह नो बच के बारा मिनिट तक मीन राशी में होंगे उसके बाद मेस रासी में प्रविश कर जाएंगे सुबह नो बच के बारा मिनिट से पंचक भी समापत हो जाएंगे दिशासुल के अगर हम बात करें तो उत्तर दिशा में रहेगा इसलिए उत्तर दिशा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा अगर किसी कारण वस उत्तर दिशा की यात्रा करना बहुत जार आवश्यक हो तो गुड़ खा करके यात्रा औरंब कर सकते ही राहुकाल जो की दो पहर तीन बजे से शुरू हो करके साड़े चार बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब एवं मांगलिक कारिक्रम आपको संपन नहीं करना चाहिए हलाकि राहुकाल का निर्णे आप अपने ख्षेत्र के पंचांग अथवा केलेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई छेत्रों में माना जाता है और कई छेत्रों में नहीं भी माना जाता है दैनिक ग्रह गोचर के दि हम बात करें तो ग्रहो के राजा सूरी देव जो की सिंग रासी में वहें चंद्रमा मीन तथा मेंस रासी में रहेंगे मंगल ग्रह ब्रशब राशी में बुद्ध ग्रह कन्य राशी में देव गुरू ब्रहस पती जो की मीन राशी में शुक्र ग्रह सिंग राशी में शनी देव मकर राशी में राहू ग्रह में इस राशी में तथा केतू ग्रह तुला राशी में विराजित रहेंगे इस देनिक ग्रह गोचर के अनुसार मेश मिठोन सिंग तुला धनु एवं कुम्ब ये छे राशियां सबसे अधिक भागिशा ले रेने वाली है दिन इनके लिए लाप प्रसिद्ध होगा धन लाप के साथ साथ कारिक्षितर में उन्नती और प्रगती के भी उत्तम आउसर इनको प्राप्त हो सकते हैं तो कुल मिलाकर के छे राशिवालों के लिए दिन सबसे खास साबित होगा अब हम आपको मेश से लेकर के मीन सबी बारा राशिवालों का देनिक राशी फल पताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्दक वीडियो को अंत तक जरू देखेगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश राशी की आज का दिन अधिक तम समय आप अपने व्यक्तित को निखारने में व्यतीत करेंगे आत्म अवलोकन में व्यतीत होगा इसे आपको बहुत मानसिक शान्ती अनुभव होगी अर्थिक दृष्टी से दिन उपलब्धी कारक है धन लाब होगा रुका हुआ पैसा मिलेगा नए आमदानी के स्रोथ भी आपके बन सकते हैं उपाई के रूप में मसूर की दाल का दा किसी भी गरिब व्यक्ति को करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की अगर कहीं पूंजी निवेश या फिर नया काम करने का विचार कर रहे हैं तो देमन साबित होगा आज आपका कोई सपना साकार होने वाला है इसने अपने सभी कारियों पर पूरी तरह ध्यान के इंद्रित रखे विध्यारतियों को प्रतियोगी परिक्षा में उचित परिनाम हासिल होगे और उपाई के रूप में भागवान शंकर जी के मंदिर में इश्वास आपके अंदर शांती और सकारत्मक उर्जा का संचार करेगा जीवन के प्रतियक पहलू पर सकारत्मक द्रश्टिकोन रखना आपको बहतरिन उपलब्दी हासिल करवाएगा नया वाहन नई भूमी नया काम या कोई भी ऐसा कार्य आपको मिलने वाला है जो बहु भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की घर में परिवर्तन की योजना बनेगी या फिर घर बदलने का विचार भी आप कर सकते हैं सकारत्मक विचार उसे आप भरपूर रहेंगे अगर प्रापर्टी या किसी अन् परवत्मन व्यक्ति को करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की पिछले कुछ समय चे चली आ रही और्थिक समस्याओं का निवारन होगा काफी समय से रुक किसी कर्मचारी की लापरवाही के कारण आपको परिशानी पैदा हो सकती है इसलिए प्रत्य कारियों में साउधानी बरत्ना बहुत ज़्यादा आवश्यक होगा और उपाई के रूप में लाल रंग का फल यदिया भोजन के बाद खाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका जामूनी होगा अब हम बात करते हैं कन्या राशी की इस समय ग्रहों के इस्तिती बहतरीन उपलब्धियां आपको प्राप्त करने का योग बना रही है अब अपने अंदर अद्भूत उर्जा व में रुकावट आ सकती है इसलिए लापरवाही न बरते सभी कारियों को गंभीरता पुर्वक आपको करना चाहिए उपाई के रूप में यदिया भगवान विश्नुजी के मंदिर में केला चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की कुछ लाबदायक संपर्क सूत्र इस्थापित होंगे दूसरों की समस्याव वकारियों को सुलजाने में आपके महत्त पूर्ण भूमी का रहेगी आपके लिए बहतर सम्मान जनक स्थितियां बनेगी घर में बच्चों की किलकारी संबर्दित कोई शुब सूचना या अच्छा समाचार मिलने वाला है संतान की उन्नती तथा प्रगती होगी नय वाहन नई जंबेडारी आपको मिलने वाली है प्रापर्टी में भी आपको फाइडा हो सकता है उपाई के रूप में मीठा दही शंकर भगवान के मंदिर में दान करना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा आपका भाग्यशाली अंक साथ होगा भाग्यशाली रंग आपका आस्मानी होगा अब हम बात करते हैं वर्ष्चिक रासी की बहारी गतिविधियों तथा मित्रों के साथ संपरकों को और अधिक मजबूत करने के लिए दिन उत्तम है भाग्यशाली आपके लिए लाबदायक परिस्तियों का निर्मान करेगा घर की सुक्सुईधाओं संबंदी कारियों में आपका समय व्यतित होगा कुछ नकरत्मक प्रबत्ति के लोग आपको नुकसान पहुचाने का प्रयास कर सकते हैं आपको मान सम्मान को भी बचा करकर रखने की आउशत्ता होगी और किसी व्यक्ति से यदि आप सोदेवाजी करते हैं लेंदेन करते हैं तो उसके बारे में चान बीन करना बहुत अवश्यक होगा वरना आप नुकसान में आ सकते हैं और उपाई के रूप में घर से निकलते समय गुड़ खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका नीला होगा अब हम बात करते हैं धनुराशी की आज रोज मर्रा की दिन चरिया से हट कर कुछ रचनात्मक और रुची संबंधी कारियों में आपका समय वितित होगा किसी रिष्टिदार के साथ चलिया रही पुरानी समस्या का समाधान किसी के मद्यस्ता से हल हो जाएगा कुल मिला करके समय खुशनुमा रहेगा रिष्क प्रवत्ति के लोगों को जो है आज सावधानी बरतना चाहिए किसी भी काम में रिष्क न लेना चाहिए और उपाई के रूप में यदि आप पीले रंग की कोई भी वस्तू का डान किसी भी गरीव या जरवत्मन यक्ति को करेंगे तो आपका डेन शुप्फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका आश्मानी होगा अब हम बात करते ही मकर राशी की धार्मिक वा अध्यात्मिक शेत्र में आपको फाइदा होगा आपका रुज़ान वहाँ पर ज्यादा रहेगा आपको मनसिक वा शारीर ग्रूप से स्वस्त भी महसूस करेंगे कोई महत्वपूर्ण सूचना या समाचार मिलेगा जिसे मन आपका प्रसन रहेगा कोई समय से आपने जो लक्ष निर्धारित किया हुआ है आज उसे पूरे करने का उचित समय है अपने गुस्से पर आपको नियंतरन रखना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में घर से निकलते समय लॉंग इलाईची खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते ही कुम्पराशी की आज आपको महत्तुपूर्ण समाचार मिलने वाला है कोई महत्तुपूर्ण जिम्मेडारी भी आपको मिल सकती है धनलाप के साथ साथ नए घर की सुब सूचना भी आपको प्राप्त हो सकती है पदोन्नती के साथ साथ आपको कोई ऐसा काम भी मिलेगा जिसका बहुत दिनों से आपको इंतजार था अर्थी की सितियां बहतर हो जाएगी कलात्मक क्रियाप कलापों में आपकी रुची रहेगी अपने मन के मुटाबिक कारी करने से आपको सुकून और प्रसनता प्राप्त होगी दूसरों पर विश्वास करने की बजाए अपनी अंतरात्मा के नरणय को आपको प्रात्मिकता देना चाहिए आपको अबशी ही उचित मार्ग दरसन प्राप्त होगा किसी दोस्त या रिस्तिदार का साथ आपके लिए बहुत ज़्यादा उपलब्धी कारक रहेगा और उपाई के रूप में भगवान गनेश जी के मंदिर में यदि आप बादाम चड़ाएंगे तो आपका दिन शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका बादामी होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की आपकी हिम्मत और साहस आज बहुत अधिक रहेगी और उसी के बलबूते पर आप बहतरिन परिनाम भी हासिल करेंगे दो परबार इस्तितियों में सुधार होगा धनलाब होगा परिवार में खुशियाओं का आगमन होगा शुब और मैंगली कारिक्रम की योजना भी बनेगी और उपाय के रूप में घर के मंदिर में शहत चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका नीला होगा तो मित्रो यह बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाय तथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको बताए हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा कमेंट करिएगा और यह अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए आपको और आपके पूरे परिवार को साधर जैसी क्रश्न साधर धन्यवाद